हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब घर में होंगे, सब ठीक होंगे, सब ज़बरदस्त होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे हम लोग marksheet के बारे में। जी हाँ, कंपार्टमेंटल marksheet हो गया आपका, इम्प्रूवमेंट का marksheet हो गया, रेगुलर का marksheet हो गया, हर एक marksheet के बारे में चर्चा करेंगे। यदि आपने एग्ज़ाम दिया हुआ था और आप यदि किसी तरीक़ा से फेल हो गए हैं, आप कंपार्टमेंट में अपीयर होना चाहते हैं या फिर नहीं अपीयर होना चाहते हैं, आपके मन में कुछ दुविधा है कि कंपार्टमेंट का marksheet कैसे होगा, उसमें सी लिखा हुआ रहता है, पास लिखा हुआ रहता है, डिवीज़न लिखा रहता है, तो इन सारी डाउट को आज हम लोग क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ब्रीफ में बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे ये देख लीजिए, ये आपका कंपार्टमेंट का marksheet हो गया। उसके बाद compartment marksheet के बाद आप देख लीजिए ये था आपका झारखंड बोर्ड का ट्वेल्थ का marksheet compartment का। उसके बाद आप यहाँ देख लीजिए ये भी आपका CBSE का ट्वेल्थ का marksheet है, उस पर हम लोग धीरे से चर्चा करेंगे, आगे बने रहिए हमारे साथ, कहीं जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए इम्प्रूवमेंट की marksheet की चर्चा करेंगे हम लोग। उसके बाद आप देख लीजिए यहाँ पे रेगुलर की जो marksheet होती है ट्वेल्थ की, उसकी चर्चा करेंगे हम लोग। उसके बाद ये जब हो जाएगा उसके बाद हम लोग एक और चर्चा करेंगे कि आपका एनुअल सेकेंडरी एग्जामिनेशन, जी हाँ टेंथ की जो एग्जामिनेशन हुई है इस बार, उसकी रेगुलर की marksheet कैसे होती है। फिर उसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे इस बार की जो एग्जामिनेशन हुई थी साइंस की ट्वेल्थ की, उसकी marksheet की चर्चा करेंगे झारखंड एकेडमिक काउंसिल, जी हाँ JAC board की। तो कहीं जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे हर एक जानकारी आपको मिलेगी। सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि यदि आपने ट्वेल्थ झारखंड बोर्ड से दिया है और आप रेगुलर कैंडिडेट थे और आप क्रॉस कर गए, यानी कि एक सब्जेक्ट में फेल हो गए, तो आपका कंपार्टमेंटल लग गया। सबसे पहले आपको, आप कंपार्टमेंट में अपीयर होना चाहते हैं या नहीं, तो जाहिर सी बात है कि आपके मन में थोड़ी दुविधा होगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ बता देना चाहता हूँ कि कुछ सब्जेक्ट्स होती हैं, जैसे आपका कंपलसरी कोर लैंग्वेज हो गया जो कि इंग्लिश है, वो आपको पास करना ही होगा। इसमें यदि आप फेल कर जाते हैं तो आपका स्विच नहीं होता किसी भी और सब्जेक्ट के साथ। उसके बाद फिजिक्स केमिस्ट्री पेपर होती है, उसके बाद मैथमेटिक्स होता है, कंप्यूटर साइंस होता है। कंप्यूटर साइंस के जगह किसी किसी कॉलेज में इकोनॉमिक्स भी होता है। तो यहाँ पे यदि आप इन सारी चीज़ों में पास कर जाते हैं तो ठीक है, यदि आप किसी एक में फ़ेल कर गए तो आपको एक सब्जेक्ट का कंपार्ट देना पड़ता है। झारखंड में तीन सब्जेक्ट का कंपार्ट देने का प्रावधान है, लेकिन ये जिनका मैंने marksheet लिया है वो एक सब्जेक्ट में फेल हुए थे और वो कंपार्टमेंट में अपीयर हुए थे। यहाँ पे बेसिकली आपको दिख रहा होगा ब्लर किया हुआ, क्योंकि उनसे मैं वादा किया था कि उनकी पर्सनल डिटेल को यहाँ पे मैं पब्लिश नहीं करूँगा, तो इसलिए हाइड कर दिया गया है। अब यहाँ पे देख लीजिए, सबसे पहले तो आपका कॉलेज का नाम रहता है, रोल नंबर रहता है, रोल कोड रहता है, रजिस्ट्रेशन नंबर रहता है, प्रीवियस रोल नंबर रहता है, जो कि आप पिछली बार अपीयर हुए थे। उसके बाद कौन से स्ट्रीम से अपीयर हुए, यहाँ पे आप देख लीजिए कि कहीं पे भी आपको इम्प्रूवमेंट, कंपार्टमेंटल ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं मिलेगा। आपको सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट में रिमार्क पे यहाँ पे सी देखने को मिलेगा, और जी हाँ यहाँ पे पास लिखा हुआ रहता है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपका सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स आ गया तो आप फर्स्ट डिवीज़न नहीं है, आप फर्स्ट डिवीज़न ही हैं। यहाँ पे ये लोग पास लिखते हैं क्योंकि आपने एक सब्जेक्ट में अपीयर होके इतना स्कोर करा हुआ है और इसके चलते आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होने वाली है।
ऐसा नहीं कि कोई फॉर्म भरने का क्राइटेरिया सिक्सटी परसेंट रख दिया गया है तो आप उस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। जी हाँ, आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए कि C stand for appeared in subject as compartmental, यहाँ पे ये एब्रीविएशन नीचे दिया हुआ है सी का, तो इसका मतलब ये है कि ये जिनका ये marksheet है वो केमिस्ट्री में फेल कर गए थे और केमिस्ट्री में री अपीयर हुए थे, यानी कि केमिस्ट्री का compartment exam दिए थे, जो कि यहाँ पे आपको सी दिख रहा है। तो ये यहाँ का marksheet हो गया। अब देख लीजिए कि 2015 की जो marksheet थी रेगुलर वाले की, रेगुलर की marksheet कैसे थी, तो रेगुलर की marksheet सबसे पहले मैं यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि 2015 की जो है रेगुलर की marksheet वो देख लीजिए कि वहाँ पे रेगुलर में जो कैंडिडेट पास हुए थे उनका यहाँ पे फर्स्ट डिवीज़न लिखा हुआ था। तो ऐसा कोई बात नहीं है कि आपका में नहीं लिखा हुआ तो आपको दिक्कत करनी होगी। और यहाँ पे डी देख लीजिए कि डी स्टैंड फॉर डिस्टिंक्शन लिखा हुआ था, एक सब्जेक्ट में इनका डिस्टिंक्शन था तो यहाँ पे डी लिखा हुआ, इधर फर्स्ट डिवीज़न लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे कितना स्कोर आया है वो लिखा हुआ है। हाँ, अब ये हो सकता है कि आप किसी और सब्जेक्ट के लिए दिए हुए हैं तो वो दिक्कत करती है बाद में, लेकिन वैसा कुछ नहीं है। यहाँ पे अब देख लीजिए ये झारखंड बोर्ड का मैंने दिखा दिया। उसके बाद CBSE का मैं दिखा देता हूँ कि CBSE में तो आपका रेगुलर में आप दीजिए या फिर आप कंपार्टमेंटल दीजिए, वो सिर्फ और सिर्फ पास ही लिखेंगे। यहाँ पे देख लीजिए कि ये एक लड़के का है, यहाँ पे ये पिछली बार की 2019 की है। यहाँ पे रोल नंबर रहता है, उन उनका नाम रहता है, उनके माता पिता का नाम रहता है और वो कौन से स्कूल से पास किए हैं वो भी नाम रहता है। यहाँ पे देख लीजिए डीएवी पब्लिक स्कूल धनबाद दिया हुआ है, यहाँ पे धनबाद का कोई स्कूल है। उसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए कि मैथमेटिक्स में ये अपीयर हुए थे, मैथमेटिक्स में इनका 35 मार्क्स इनको मिला था, उसके बाद ये पास हो गए थे। बेसिकली यहाँ पे देख लीजिए तीन चार चीज़ लिखा हुआ है, ए बी जो कि एबसेंट होता है, उसके बाद एफ पी जो कि फेल इन प्रैक्टिकल होता है, उसके बाद एफ टी यानी कि फेल इन थ्योरी होता है। ये फेल इन थ्योरी हुए थे आपका मैथमेटिक्स सब्जेक्ट में। उसके बाद इनका गेम क्या हुआ था कि अपीयर्ड फॉर इम्प्रूवमेंट यहाँ पे लिखा हुआ और रिजल्ट में पास लिखा हुआ। ये क्या हुआ था कि छः सब्जेक्ट यदि रहता है या फिर पांच सब्जेक्ट, आप जो मान लीजिए कोई छः सब्जेक्ट देते हैं, कोई पांच सब्जेक्ट देते हैं, लेकिन जनरली छः ही सब्जेक्ट देना पड़ता है। तो छः सब्जेक्ट में ये अपीयर हुए थे, छः सब्जेक्ट में ये मैथमेटिक्स में फेल कर गए थे। तो मैथमेटिक्स के बदले इनका कोई और एग्जाम सब्जेक्ट था उसमें स्विच कर गया और इनका रिजल्ट बन गया। उसके बाद क्या हुआ कि ये मैथमेटिक्स में अपीयर हुए, क्योंकि बहुत सारी कुछ कुछ एग्जाम्स होती है वहाँ पे ऐसा कहा जाता है कि ये आपका पीसीएम में इतना मार्क्स चाहिए, तो वहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत होती है। लेकिन उसके बाद ये जैसे ही पास कर गए मैथमेटिक्स में, तब इनका जो पहले का जो टॉप फाइव मार्क्स था वो टॉप फाइव ही जुटता है। और आप झारखंड बोर्ड में भी देख लीजिए कि यहाँ पे पास हो जाने के बाद, पहले तो ऐसा नहीं था, लेकिन अब ऐसा झारखंड बोर्ड भी अडेप्ट कर लिया ऐसा रूल कि अब यदि छः सब्जेक्ट में कोई लड़का अपीयर होते हैं तो उनका टॉप फाइव का ही मार्क्स जुटेगा, टॉप फाइव परसेंट ही उनका काउंट होगा आगे किसी भी क्राइटेरिया में यदि फुलफिल करने के लिए वो एलिजिबल होते हैं तो, या फिर कोई भी फॉर्म भरते हैं तो उनको टॉप फाइव का मार्क्स ही भरना होगा।
हाँ, कुछ कुछ जगह पे ये दिक्कत हो सकती है, जैसे कि यहाँ पे ये अपीयर हुए थे, जैसे आपका सिर्फ और सिर्फ इंडियन आर्मी में या फिर इंडियन नेवी सब में, इस सब में कहता है कि पीसीएम में आपका सिक्सटी परसेंट रहना चाहिए या फिर पीसीएम में फिफ्टी फाइव परसेंट रहता है। अलग-अलग कैटेगरी की अलग-अलग क्राइटेरिया रहती है। तो मान लीजिए कि सिक्सटी परसेंट मांग दिया गया है आपका पीसीएम में, वहाँ पे क्या होता है कि आपका पहले का जो marksheet है उसमें मैथ को एक्सक्लूड करके सारा रिजल्ट आपका बन गया है थ्री ट्वेंटी फाइव मान लीजिए बन गया है सिक्सटी फाइव परसेंट। उसके बाद इधर मैथमेटिक्स में आपका थर्टी फाइव है। तो इस कंडीशन में आपको थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, क्योंकि उधर यदि मान लीजिए दो पेपर में आपका फिजिक्स में साठ है और केमिस्ट्री में साठ है, उसके बाद यहाँ पे आपका मैथमेटिक्स में थर्टी फाइव आ गया, तो इस कंडीशन में ये यदि क्राइटेरिया फुलफिल नहीं होता है सिक्सटी परसेंट का, तो इस कंडीशन में आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। लेकिन यदि आप इस दुविधा में हैं कि आप इस बार फॉर्म नहीं भरेंगे कंपार्टमेंट का, आप अगली बार करेंगे, तो मैं कहता हूँ मेरा ये पर्सनल सजेशन है, पर्सनल ओपिनियन है कि आप इस बार अपीयर हो जाइए कंपार्टमेंट के एग्ज़ाम में। उसके बाद यदि आपको ज़्यादा शौक करता है या कुछ भी होता है तो कम से कम आपके पास एक बैकबोन रहेगा कि आप पहले से पास हैं। पहला बात, इस बार अपीयर होके पास हो गए तो आपके दिमाग में टेंशन कम रहेगा। उसके बाद आप अगली बार जब अपीयर होइएगा तो उस समय आप एज अ इम्प्रूवमेंट सारा सब्जेक्ट भर दीजिए यदि आपको ज़्यादा ही स्कोर करना है तो, और इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। एक तो आप पहले से पास हैं तो आपको फेल होने का डर नहीं रहेगा, और जिस आदमी को फेल होने का डर नहीं रहता वो बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो ये सजेशन है कि आप यदि टेंशन में हैं तो आप सबसे पहले अभी compartment exam का फॉर्म भर दीजिए, उसके बाद आने वाले समय में आप इम्प्रूवमेंट की एग्ज़ाम भर दीजिएगा एक साल के बाद। उसके बाद यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ कि ये जो इम्प्रूवमेंट की एग्ज़ाम होती है झारखंड बोर्ड की, वो कैसे होती है। तो यहाँ पे इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम का फॉर्म आपको रेगुलर कैंडिडेट के साथ ही भरना पड़ेगा। यहाँ पे ठीक वैसे ही लिखा रहेगा देवघर कॉलेज देवघर, जो कि देवघर का है लड़का। उसके बाद यहाँ पे इम्प्रूवमेंट में ये अपीयर हुए थे तो इम्प्रूवमेंट यहाँ पे marksheet के अगर ठीक ऊपर लिखा हुआ रहेगा। उसके बाद ये जिस सब्जेक्ट में, ये तो सारे सब्जेक्ट में अपीयर हुए थे इसलिए इनका सारा सब्जेक्ट आया। कोई तीन सब्जेक्ट में अपीयर होते हैं तो तीन सब्जेक्ट का आता है, फिर बाद में मर्ज करके ऐड कर लिया जाता है। तो यहाँ पे देख लीजिए कि ये इंग्लिश में इनका पहले कम था, फिर इंग्लिश में ज़्यादा आया तो यहाँ बी बेटर लिख दिया गया। उसके बाद इकोनॉमिक्स में पहले इनका कम था तो इंग्लिश में दोबारा जब ये एग्ज़ाम दिए तो कुछ अच्छा किए पहली बार से, तो यहाँ पे बी लिख दिया गया। और इम्प्रूवमेंट में आपका डिवीज़न लिखा हुआ रहता है, जैसे सेकेंड डिवीज़न है, फर्स्ट डिवीज़न है, तो ऐसी कोई बात नहीं, इम्प्रूवमेंट में आपका डिवीज़न लिख देगा। और आप यदि इस बार compartment exam में अपीयर हो जाइए, आप पास होके एक टैग लगा लीजिए कि आप पास हैं, टेंशन ख़त्म कर लीजिए। उसके बाद अगली बार आपको यदि ज़्यादा टेंशन लग रहा है तो आप इम्प्रूवमेंट में अपीयर हो जाइए। इम्प्रूवमेंट में जैसे ही आप अपीयर होते हैं तो आपका जो रिजल्ट आएगा वहाँ पे सेकेंड डिवीज़न, फर्स्ट डिवीज़न, आप जितना स्कोर कर सकते हैं वो आपका रिजल्ट रहेगा। उसके बाद कुछ इस बार की दिखा देना चाहता हूँ कि ये तो रेगुलर वाला कैंडिडेट का हो गया था, रेगुलर वाला में लिखा हुआ रहता है, उनको कोई दिक्कत होता ही नहीं है। उसके बाद आप देख लीजिए इधर कि एक और रिजल्ट है आपका जो कि आपका देख लीजिए साइंस का है और एनुअल का, रेगुलर का, जो इस बार कैंडिडेट पास हुए थे। यहाँ पे आप देख लीजिए टेंथ की रिजल्ट है, हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स। टेंथ में पहले क्या होता था कि डिवीज़न नहीं लिखता था, लेकिन आजकल टेंथ की जो रेगुलर सब्जेक्ट है उसमें भी ये लोग डिवीज़न लिख देते हैं और जो कंपार्टमेंट देते हैं उनके लिए अलग क्राइटेरिया हो जाता है। तो खैर कोई दिक्कत नहीं, कंपार्टमेंट दे के आप बचा लीजिए और अगली बार आप फिर से री अपीयर हो जाइए। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए कि साइंस की जो है इस बार भी साइंस वाले ना यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी का जो है ट्वेल्थ की एग्जामिनेशन हुई थी और इसमें इनका थ्री ट्वेंटी नाइन मार्क्स आया था, तो ये फर्स्ट डिवीज़न इनको लिख दिया गया। और आपको यदि फर्स्ट डिवीज़न नहीं लिखा हुआ रहता तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, डिवीज़न का कोई लोचा नहीं है। CBSE तो कोई मतलब ही नहीं रखती कि आप पास हुए हैं फेल हुए हैं, सॉरी पास हुए हैं फेल हुए नहीं, मतलब कितना ज़्यादा मार्क्स आया है, बस वो लोग पास लिख देंगे। उसके बाद आप अपने हिसाब से तय कर लीजिए कि आपका कितना मार्क्स है, सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा है तो आप फर्स्ट डिवीज़न लिखिए, और सेकेंड डिवीज़न में आए हैं तो फोर्टी फाइव परसेंट से लेके ज़्यादा है सिक्सटी सिक्सटी परसेंट तक, तो आप सेकेंड डिवीज़न एज अ उसको मानिए। उसके बाद सब जगह फॉर्म भरिए। उसके बाद एक और यहाँ पे बात मैं बता देना चाहता हूँ कि यदि आप CBSE से अपीयर होते हैं या फिर आजकल झारखंड बोर्ड से भी अपीयर हो जाते हैं, तो आपका कंपार्टमेंट देने के बावजूद यदि छः सब्जेक्ट है तो छठा सब्जेक्ट में यदि कम मार्क्स आ जाता है तो आपका टॉप फाइव मार्क्स ही आजकल काउंट होता है। तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, बस आप टॉप फाइव मार्क्स को वेटेज में रखिए। और ऐसा भी डाउट आएगा कि मन में आपका मैथमेटिक्स एज ए छठा सब्जेक्ट हो गया, कम हो गया, तो उसमें मार्क्स कम है तो टॉप फाइव वाला जुट गया, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। आपका टॉप फाइव मैथमेटिक्स को एक्सक्लूड करके जोड़ा जाएगा, लेकिन मैथमेटिक्स आपका सब्जेक्ट रहेगा। ऐसा कोई फॉर्म जहाँ पे मैथमेटिक्स मांगा गया है वहाँ पे आप टॉप फाइव का ही सब्जेक्ट देंगे, लेकिन मैथमेटिक्स आपका सब्जेक्ट था वो कंपलसरी ठीक है। लेकिन कुछ एग्जाम जैसे कि आपका इंडियन आर्मी हो गया, वो लोग पीसीएम में ही मांग लेते हैं, तो वहाँ पे आपको अलग से मैथ वा, मैथ वाला जोड़ के दे देना पड़ेगा यदि मैथ्स आपका छठा सब्जेक्ट था तो। आई होप आपको हर एक सवाल का जवाब मिल गया होगा। यदि आपको अभी भी कुछ डाउट है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको हर एक डिटेल जानकारी मिलेगी, हर एक सवाल का आपका जवाब दिया जाएगा। अगर आपको इससे रिलेटेड और भी ज़्यादा डाउट है तो आप ज़्यादा कमेंट कर सकते हैं। हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के साथ बेल का बटन दबा दीजिए, क्योंकि आने वाले समय में इससे रिलेटेड हम लोग बहुत सारी वीडियो बनाते रहेंगे। और फाइनल कंक्लूजन में बता देना चाहता हूँ कि फाइनल कंक्लूजन ये है कि आप इस बार compartment exam में अपीयर हो जाइए। यदि आपको ज़्यादा ही कुछ डाउट रहेगा तो आप अगले साल फिर से इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम दे करके आप अपना रिजल्ट ले सकते हैं, वो बेटर परफॉर्मेंस रहेगा उसमें आपका। यदि आपको ज़्यादा शौक करेगा तो आप हर एक सब्जेक्ट को तवज्जो दे के और हर एक सब्जेक्ट का तैयारी करके फॉर्म भर दीजिएगा और उसके बाद आपका रिजल्ट बेहतर हो जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।